गुड मॉर्निंग बच्चों, स्वागत है आपका हमारे चैनल KHANDWAL_CLASSES में। तो बच्चों आज हम देख रहे हैं क्लास 6 के लिए साइंस New learnwell का चैप्टर नंबर है 12, Electric Current and Circuits. तो बच्चों आज हम इस चैप्टर को यहाँ पर कवर करने वाले हैं। इस चैप्टर में हम Electric Current के बारे में और इलेक्ट्रिक Circuits के बारे में, इलेक्ट्रिक Circuits के कंपोनेंट्स के बारे में अच्छे से यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो बने रहिए इस वीडियो में अंत तक, आपको इलेक्ट्रिक एंड Circuits के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपकी learnwell science 6 के सारे चैप्टर्स आपको यहाँ पर अपडेट होते रहें, देखने को मिले। इससे पहले हमने चैप्टर नंबर 11 कंप्लीट कराया था। अगर आपने उसके क्वेश्चन आंसर का वीडियो और एक्सप्लेनिंग वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको एक Playlist का link दिया गया है जो कि आप ही की क्लास की साइंस की सब्जेक्ट्स की Playlist है। आप वहां पे जाके सारे वीडियोज हर चैप्टर को अच्छे से क्लियर कर सकते हो। तो चलो हम इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। देखो इस चैप्टर में हम क्या-क्या चीज़ें पढ़ने वाले हैं, पहले तो आपको मैं बता देता हूँ। सेल्स के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं और इलेक्ट्रिक बल्ब है, ये सभी चीज़ें क्या हैं, component of the electric circuit. सारे इलेक्ट्रिक सर्किट के कंपोनेंट्स होते हैं जो कि इलेक्ट्रिक सर्किट में जुड़े हुए या कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। <clears throat> देखो, to make our life comfortable and easy we depend on the electricity, ठीक है। जैसा कि आपको सबको पता है कि हमारी लाइफ को कंफर्टेबल और इजी बनाने के लिए हम इलेक्ट्रिसिटी पर डिपेंडेंट होते हैं। Modern life seems to be impossible without electricity. Without electricity modern life जो है पॉसिबल हमें नहीं लगती है, बिकॉज आपको सबको पता है कितने सारे इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, लाइक फ़ैन है, टीवी है, गीजर्स है, वॉशिंग मशीन है, इलेक्ट्रिक आयरन्स हैं, कंप्यूटर है, मोबाइल है, दुनिया भर की सारी चीज़ें इलेक्ट्रिसिटी पर ही वर्क करती है। यानी कि विदाउट इलेक्ट्रिसिटी ये चीज़ें बेकार हैं। सो It is possible to light our homes, office, shops and even after sunset only because of electricity. यानी कि आपके घर पे, ऑफिस में, जहाँ पे भी आप लाइट देखते हो, ठीक है, तो रात के बाद में, मतलब सनसेट के बाद में जो लाइट का काम है हम इलेक्ट्रिसिटी से ही करते हैं। सो आप यहाँ पर समझ चुके होंगे कि इलेक्ट्रिसिटी की हमारी मॉडर्न लाइफ में कितना ज़्यादा रोल है। आगे हम बात करते हैं all things that run on electricity having the electric current. जितने भी चीज़ें होती है जो इलेक्ट्रिसिटी से चलती है उन सब में इलेक्ट्रिक जो करंट है, ठीक है, वो फ्लो होता है। And any device that is use to produce electricity या electric current is called the electric source of the electric current. यानी कि वह डिवाइस जो कि Electric Current को जिसमें यूज किया जाता है वो सोर्स होती है। तो Electric Current जो होता है, जैसे सेल है तो सेल भी एक Electric Current का सोर्स है, क्योंकि सेल से हम Electric Current को यूज करते हैं, ठीक है। आगे हम बात करते हैं ड्राई सेल के बारे में, ठीक है। तो देखो ड्राई सेल पहली बात तो किसे कहते हैं, ये जो सेल आप देख रहे हो जो कि आपका यूज एंड थ्रो सेल होता है, ये आपका ड्राई सेल होता है। इसे हम प्राइमरी सेल भी कहते हैं क्योंकि वन टाइम यूज होता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक सेल और dry cell are source of the electricity current, different purpose, they are used in torch, transistor, calculator, इन सब में इस इलेक्ट्रिक सेल का यूज होता है बिकॉज ये Electric Current प्रोवाइड करते हैं जिससे कि हमारे इंस्ट्रूमेंट्स है या फिर हमारे, आ, कंपोनेंट्स है वो वर्क करते हैं। आगे है all electric cells have two terminal, सही बात है बिल्कुल। इलेक्ट्रिक सेल में दो टर्मिनल आप देखते हो, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव, ठीक है। जो आपका पॉजिटिव टर्मिनल होता है सेल्स के अंदर वो मेटेलिक कैप होती है, ठीक है, मैं आपको बता ही देता हूँ। देखो ये आपका पॉजिटिव टर्मिनल होता है, ये आपका नेगेटिव टर्मिनल होता है, दोनों से ही आपके Electric Current जो है प्रोवाइड होती है। और अगर हम इसके कंस्ट्रक्शन के बारे में बात करें तो देखो इसमें there are chemical stored inside the cell, cell के अंदर केमिकल स्टोर्ड होता है जो कि इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करता है, ठीक है। यानी कि जो इसके अंदर जो केमिकल्स होते हैं वो केमिकल एनर्जी को कन्वर्ट करते हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, ठीक है। यानी कि केमिकल्स में केमिकल एनर्जी होती है और वो कन्वर्ट होती है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, फिर जाके हमें प्रोवाइड होती है।
देखो, when the chemical gets used up the cells stop working, यानी कि जब केमिकल एनर्जी <clears throat> केमिकल से जो केमिकल जो एनर्जी है, ठीक है, उसका पूरा यूज कर लिया जाता है तो जो सेल्स है वो अपना काम बंद कर देते हैं and it's said to be dead. तो हम कह सकते हैं कि सेल जो है डेड हो चुका है, ठीक है। The tip of the metal cap, metal cap की जो टिप होती है यानी कि ऊपर वाला जो हिस्सा होता है वो आपका पॉजिटिव होता है एंड नीचे वाला आपका क्या होता है, नेगेटिव होता है, ठीक है। Electric Current जो होता है वो पॉजिटिव से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ फ्लो होता है, ठीक है। ये एक सेल में या फिर एक सोर्स में जो फ्लुएशन होता है Electric Current का वो हमेशा पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ ही फ्लो होता है। आगे हम बात करते हैं द कंप्लीट पाथवे। देखो ध्यान से, the complete pathway along with a electric current flows in a called electric circuit. Electric circuit कोई नई चीज़ नहीं है, एक पथ होता है, एक रास्ता होता है जिसमें कि Electric Current फ्लो होता है, वो आपका इलेक्ट्रिक सर्किट होता है। जैसे कि आपके घरों में आपने देखा होगा बहुत से इलेक्ट्रिक बोर्ड्स लगे होते हैं जो कि एक सर्किट होता है, एक सर्किट को कंप्लीट करते हैं, ठीक है। आगे हम पढ़ेंगे बहुत अच्छे से। देखो अब इलेक्ट्रिक सर्किट्स में काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, वो कनेक्टेड होती हैं, ठीक है, जिनमें से एक पहली चीज़ है बल्ब, ठीक है। आपका ये बल्ब है जो कि आपको लाइट एनर्जी प्रोवाइड करवाता है। देखो electric bulb is use to be light our rooms, bedrooms and it is also used in torch, headlights of the car. Electric bulb का यूज हर जगह लाइट्स को, लाइट्स के लिए किया जाता है, ठीक है। अब हम पढ़ लेते हैं इसके इलेक्ट्रिक बल्ब में एक्चुअली कौन क्या क्या चीज़ें होती हैं। देखो इलेक्ट्रिक बल्ब है जी आउटर ग्लास। इलेक्ट्रिक बल्ब में एक आउटर ग्लास होता है in case that is fix to be metallic disc, और एक कॉइल्ड वायर होता है जिसे हम फिलामेंट कहते हैं, ठीक है। एक मिनट मैं दिखा देता हूँ। ये आपका बीच में जो होता है ये फिलामेंट होता है, ये आपका इलेक्ट्रिक ग्लास होता है, ठीक है, यानी कि कांच से कवर होता है। और यहाँ पर दो फिक्स्ड ग्लास होते हैं जैसे ये, ठीक है। आगे देखो, the filament is connected to two thick wires. Filament जो होते हैं दो थिक वायर से कनेक्टेड होते हैं, ये थिक वायर है, ठीक है। While the other wire which touches metal cap tip और base is called positive wire, और बीच में जो होता है ये पॉजिटिव वायर होता है।
ठीक है। अब ये दो दोनों वायर होते हैं, एक तो ये वाला वायर और एक ये वाला वायर, ये एक दूसरे से टच नहीं करते हैं, ठीक है। और देखो ध्यान से, ऊपर एक आपके यहाँ पर एक टिप होती है, जो टिप जो होती है वो आपके पॉजिटिव चार्ज को कैरी करती है और आपका जो ये मेटल का ये ये होता है, ये आपके नेगेटिव चार्ज को कैरी करता है। यानी चार्ज जो होता है पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही हिसाब से फ्लो होता है। आगे देखते हैं point, the electric bulb is filled with a mixture of inert gases. Electric bulb में, ठीक है, आर्गन गैस या फिर नियॉन गैस का मिक्सचर फिल होता है, यानी भरा होता है, ठीक है। When two terminals of the bulb are joined to an electric cell, electric current flow through the circuits. तो ये एक तरह से सर्किट तैयार हो जाता है जब हम यहाँ से पॉजिटिव और नेगेटिव वायर को ले लेते हैं और इसको हम एक सोर्स से कनेक्ट करते हैं। मान लीजिए हम एक इनके बीच में एक सेल लगा देते हैं, ठीक है, तो सेल से ये बल्ब क्या करेगा, ग्लो करेगा। तो ये आपका एक तरह से सर्किट तैयार हो जाता है। नेक्स्ट देखो, electric energy gets convert to the heat. जो भी इलेक्ट्रिक एनर्जी हम इसको बल्ब को प्रोवाइड करते हैं वो हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है और कुछ हिस्सा उसका लाइट एनर्जी में कन्वर्ट होता है। आगे देखो, an electric bulb whose filament is broken is to be said fused, यानी कि जिसका ये फिलामेंट वाला टूट जाता है तो वो फ्यूज बल्ब हो जाता है, फिर वो डज not glow, यानी कि वो ग्लो नहीं करता, because it's a break the path of electric current, क्योंकि इससे Electric Current का जो पथ है वो ब्रेक हो जाता है, वो टूट जाता है, ठीक है, तो वो ग्लो नहीं करता। तो ये इलेक्ट्रिक बल्ब के बारे में होता है। मैं थोड़ा मोटा मोटा फिर से रिवाइज कर देता हूँ। देखो, ये आपका फिलामेंट होता है जो कि टंगस्टन से बना होता है। टंगस्टन जो होता है वो आपका हाई रेसिस्टिव एलिमेंट होता है, ठीक है, जिससे इसके कारण ही ये ग्लो करता है, क्योंकि उसका रेसिस्टेंस होता है वो हाई होता है। ओके, और यह आपके पॉजिटिव नेगेटिव टर्मिनल्स होते हैं, ठीक है, ये आपके दो वायर होते हैं जिनसे कि ये कनेक्टेड होते हैं, ठीक है, बस इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं है। यहाँ से हम आगे देख, अब आगे हम बात कर लेते हैं पेज नंबर चेंज करके इलेक्ट्रिक हीटर के बारे में। देखो, इलेक्ट्रिक हीटर जो होता है, ठीक है, वो भी इलेक्ट्रिक बल्ब के ही जैसे वर्क करते हैं, ठीक है। जैसे इलेक्ट्रिक बल्ब जो है हीटिंग हीटिंग इफेक्ट पे बल्ब वर्क करता है, तो हमारा इलेक्ट्रिक जो हीटर है वो भी हीटिंग इफेक्ट पर ही वर्क करता है, ठीक है। तो the filament in the electric heaters also heats up when electric current is made of the pass through it, just like in electric bulb. यानी कि जब Electric Current को इसमें पास किया जाता है तो ये फिलामेंट जो होते हैं एक तरह से ग्लो होते हैं, जैसे कि इलेक्ट्रिक बल्ब में जो फिलामेंट होता है टंगस्टन का वो ग्लो करता है, उसी प्रकार आपके रूम हीटर्स में भी होता है। The only difference between the two is that the filament of bulb gives out light and the as well as heat, but heater is specially design to the produce heat. यानी कि इन दोनों में डिफरेंस ये होता है कि जो बल्ब होता है उसमें आपकी हीट एनर्जी भी कन्वर्ट हो, हीट एनर्जी जो है बल्ब में आपको हीट एनर्जी के साथ साथ लाइट एनर्जी भी प्रोवाइड होती है, बट यहाँ पर सिर्फ हीट एनर्जी ही प्रोवाइड होती है। ठीक है, बाकी का दोनों का जो वर्किंग है वो सेम है। आगे हम बात करते हैं इलेक्ट्रिक सर्किट के बारे में। तो देखो, एक इलेक्ट्रिक सर्किट एक पथ होता है through which electric current flow, जिससे कि Electric Current उसमें फ्लो होता है। एंड इसमें <clears throat> वायर्स होते हैं जो कि आपके पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल से जो करंट आता है, करंट जो होता है बेसिकली वो इलेक्ट्रॉन्स की फॉर्म में यहाँ पर फ्लो होता है। ठीक है, करंट जो होता है, देखो electric current is circuit caused due to the flow of the electrons, यानी कि इलेक्ट्रॉन के फॉर्म में ही Electric Current फ्लो होता है। इलेक्ट्रॉन फ्लो करते हैं from the negative to the positive terminal. ठीक है, जो इलेक्ट जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ फ्लो करते हैं, बट जो करंट होता है वो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ फ्लो करता है। ये एक दूसरे का अपोजिट होते हैं, यानी कि अंदर जो इलेक्ट्रॉन है वो नेगेटिव से पॉजिटिव तरफ फ्लो करते हैं, लेकिन बाहर हमारा जो चार्ज है वो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ क्या करता है, फ्लो करता है। यहाँ पर देखो लिख भी रहा है, the direction of the flow of the electric current is opposite to that of the flow of electrons, यानी कि Electric Current की डायरेक्शन इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन के अपोजिट होती है। ठीक है, पॉजिटिव से नेगेटिव। इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, जो Electric Current होता है वो इलेक्ट्रॉन्स के फॉर्म में होता है। तो आगे हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रिक सर्किट। तो देखो इलेक्ट्रिक सर्किट आपको दो टाइप के होते हैं, एक तो होता है आपका क्लोज सर्किट जिसको हम कंप्लीट सर्किट भी कह सकते हैं, और एक होता है ओपन सर्किट जिसको हम इनकम्प्लीट सर्किट भी कह सकते हैं। ठीक है, क्लोज सर्किट का मतलब होता है, देखो क्लोज सर्किट का मतलब है किसी एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल पर इलेक्ट्रिसिटी का जो फ्लोएशन होता है वो क्लोज सर्किट हो जाता है, और अनकम्प्लीट या फिर ओपन सर्किट होता है अगर वो ब्रोक डाउन है। सपोज करो, मैं आपको फॉर एग्जांपल समझाता हूँ, जैसे आपने आ, अपने बोर्ड में से स्विच को ऑन किया और आपका पंखा चल गया, इट मीन्स क्लोज सर्किट है। वो क्या है, क्लोज सर्किट है, क्योंकि आपके चार्ज का फ्लोएशन हो रहा है। और मान लीजिए आपका, आपने स्विच ऑन किया, पंखा नहीं चला, मान लीजिए कोई बीच में फॉल्ट है, यानी कि कुछ ब्रोकन पार्ट है, ठीक है, मान लीजिए वायर बीच में से टूट रहा है, तो वो आपका इनकम्प्लीट सर्किट हो गया। समझ में आ गया, यानी कि चार्ज का पूरी तरह फ्लो हो जाता है वन टर्मिनल से अनदर टर्मिनल पर, तो इलेक्ट्रिक ओपन वो सॉरी इलेक्ट्रिक क्लो वो इलेक्ट्रिक सर्किट क्लोज हो जाता है, अदरवाइज वो इनकम्प्लीट है तो हम उसे ओपन सर्किट कहते हैं।
आगे देखो इलेक्ट्रिक सर्किट्स में बेसिकली क्या क्या चीज़ें होती है। पहली बात तो होता है वायर्स, जो कि Electric Current को फ्लो करने के लिए होता है। तो यानी कि यहाँ पर दो वायर्स होते हैं जो कि आपके चार्ज को चार्ज को कैरी करते हैं। फिर बात करते हैं बल्ब की, ठीक है। बल्ब जो है लाइट को ग्लो करते हैं, मतलब लाइट के लिए बल्ब चाहिए, एक तो ये हो गया। नेक्स्ट है स्विच, जो कि ऑन ऑफ के लिए चाहिए आपको, और एक है सेल, जो कि सोर्स ऑफ एनर्जी, या तो आप सेल से एनर्जी ले रहे हो तो वो है, या फिर आप लाइट इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मिल इलेक्ट्रिक सर्किट में कनेक्टेड होती हैं। यहाँ पे एक एक्टिविटी दे रखी है जिसमें आपको बताया गया है कि किस कंडीशन में हमारा जो सर्किट है क्लोज्ड होगा और ओपन होगा। तो देखो यहाँ पर पहला वाला जो आपने आ, ए वाले में देखो क्या हो रहा है कि इस कंडीशन में आपका जो सर्किट है कंप्लीट है, बिकॉज ये आपका सेल है, ठीक है। सेल का जो पॉजिटिव टर्मिनल है वो आपके टिप से कनेक्टेड हो रहा है और नेगेटिव टर्मिनल भी आपके यहाँ पे कनेक्टेड हो रहा है। इट मीन्स यहाँ पर जो बल्ब है क्या करेगा, ग्लो करेगा। और सेकंड वाले में हम देखते हैं तो यहाँ से ब्रेक है, यानी कि हमारा सर्किट यहाँ से ओपन है, इसलिए इसे ओपन सर्किट कहेंगे। और इस कंडीशन में हमारा जो बल्ब है ग्लो नहीं करेगा, ठीक है। और डी वाले में भी आपका बल्ब ग्लो नहीं करेगा, ठीक है। एक मिनट, अच्छा सी वाले में भी बल्ब ग्लो नहीं करेगा, क्योंकि सी वाले में क्या हो रहा है कि दोनों जो ये, एक मिनट मैं बताऊंगा, सी वाले में जो दोनों वायर्स हैं वो आपके एक ही टर्मिनल पर कनेक्टेड है। देखो ये वाला भी इसी टर्मिनल पर कनेक्टेड है, ये वाला भी इसी टर्मिनल पर कनेक्टेड है, तो यहाँ पर भी बल्ब ग्लो नहीं करेगा क्योंकि ये ओपन सर्किट हो गया एक तरह से। डी वाला भी आपका बल्ब ग्लो नहीं करेगा क्योंकि यहाँ पर देखो एक ही वायर को कनेक्टेड कर रखा है और एक वायर को बिल्कुल कनेक्टेड नहीं कर रखा। तो यानी कि यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ओनली आपका ए सर्किट है इज क्लोज सर्किट है, कंप्लीट सर्किट है हम कह सकते हैं। बाकी के तीनों में कुछ न कुछ प्रॉब्लम्स है, ठीक है। यहाँ पे तो आपको दिख ही रहा है शॉर्ट है, इसमें भी शॉर्ट हो रहा है, बट यहाँ पर एक ही जगह कनेक्टेड कर रखे हैं। आगे हम टाइम टू क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं। देखो the filament is bulb is made of, ठीक है, बल्ब का फिलामेंट जो टंगस्टन का बनता है। The metal cap of the cell is positive terminal and आगे है when the filament is in the bulb break, okay filament break हो जाता है तो बल्ब को हम क्या बोलते हैं, फ्यूज बल्ब बोलते हैं। कहते हैं ना कि बल्ब फ्यूज हो गया, यानी कि फिलामेंट ब्रेक हो गया, फ्यूज हो गया। आगे electric current only flows through an, ठीक है, क्लोज सर्किट, अभी तो बता रहा हूँ मैं, क्लोज सर्किट में Electric Current फ्लो होता है। The direction of the flow of electric current is opposite to the that of the flow of, अच्छा, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, या फिर हाँ flow of electrons, E L E C T R O N, electrons.
तो ये आपके क्वेश्चन आंसर भी कंप्लीट है। आगे देखो इलेक्ट्रिक स्विच के बारे में देख लेते हैं। स्विच आपको पता ही है क्या काम आता है, ठीक है। करंट का जो फ्लो, फ्लो होता है उसको ऑन ऑफ करने के लिए हम स्विच का यूज करते हैं, ठीक है। तो देखो how does ये इलेक्ट्रिक स्विच वर्क। देखो when the switch is close, यानी स्विच को बंद कर देते हैं तो आपको पता है क्या कि सर्किट भी क्या हो जाता है, क्लोज हो जाता है, तो उसमें इलेक्ट्रिक जो फ्लोएशन है वो बंद हो जाता है। और जब हम स्विच को ऑन करते हैं तब हमारा जो <clears throat> एक मिनट, अच्छा ओपन करते हैं स्विच को, ठीक है, तो हमारा पथ ब्रेक हो जाता है और इस कंडीशन में हमारा फ्लो होता है चार्ज, ठीक है। आगे पेज पे हम देखते हैं कुछ दो डायग्राम हमें दिखाए गए हैं। तो देखो ध्यान से कि ये ओपन स्विच है। ओपन क्यों है, इसमें क्या, क्या इसमें करंट फ्लो हो रहा है? तो इसमें करंट फ्लो नहीं हो रहा, ठीक है। इसका कारण क्या है कि इसमें करंट फ्लो नहीं हो रहा, ठीक है। तो इसमें स्विच क्या है, स्विच यहाँ पर बंद है इसलिए करंट फ्लो नहीं हो रहा है, और इसमें स्विच चालू है, इट मीन्स यहाँ पर करंट फ्लो हो रहा है। तो ये जो है जिसमें करंट फ्लो नहीं होता वो ओपन सर्किट होता है, ठीक है। और जिसमें करंट फ्लो होता है वो क्लोज सर्किट होता है। क्लोज का मतलब बंद है, यानी कि पूरी तरह से करंट फ्लो होता है इसमें, ठीक है। देख सकते हो आप यहाँ पर बल्ब ग्लो कर रहा है, क्यों? क्योंकि लाइन पूरी क्लियर है। यहाँ पर बल्ब जो है ग्लो नहीं कर रहा, क्यों? क्योंकि यहाँ पर कुछ फॉल्ट है। फॉल्ट ये है कि यहाँ पर स्विच क्या है, बंद है। आगे हम एक्टिविटी 5 करते हैं। देखो to make a simple electric circuit with a switch. अब इसको पढ़ूँगा नहीं मैं, बट तुम देख लो इसमें क्या है। देखो ये आपका एनर्जी का सोर्स है, यानी कि सेल भी हो सकता है, ठीक है। सेल से हमने आ, नीचे से ये आपका नेगेटिव चार्ज है, ये आपका पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। और हमने इधर से एक बल्ब कनेक्टेड कर दिया यहाँ पर, ठीक है। इधर से हमने इस नेगेटिव चार्ज को कनेक्ट किया, इधर से पॉजिटिव चार्ज को हमने कनेक्ट किया, बीच में हमने लगा दिया ये स्विच। स्विच मतलब स्विच का एक फॉर्मेशन बना दिया। तो अब अगर हम इस कंडीशन में हम इसको देखते हैं तो ये आपका एक ओपन सर्किट है। क्यों है ओपन? क्योंकि यहाँ पर जो है करंट पूरी तरह से फ्लो नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर से आपका सर्किट ब्रेक है, ठीक है। और अगर हम इस पिन को इससे, एक मिनट, अगर हम इस पिन को इससे टच करते हैं तो आपका सर्किट क्लोज हो जाता है, यानी कि आपके जो सर्किट है एक तरह से कंप्लीट हो जाता है और आपका बल्ब क्या करेगा, ग्लो करेगा। सही है बात, ठीक है। आगे इलेक्ट्रिक टॉर्च के बारे में बात कर लेते हैं। एक बार हम इलेक्ट्रिक टॉर्च के बारे में बात करेंगे, इससे पहले कि हम यहाँ पर एक चीज़ पढ़ते हैं। देखो the combination of cells is called battery, यानी कि अगर हम एक सेल को यूज करेंगे तो वो सेल ही रहेगा, बट अगर हम सेल्स को कॉम्बिनेशन कर देंगे, कॉम्बाइन कर देंगे, एक साथ दो दो तीन तीन सेल जोड़ देंगे तो वो आपकी एक बैटरी बन जाती है, ठीक है। अब पढ़ते हैं टॉर्च के बारे में।
देखो torch, if you look inside the torch, अगर आप टॉर्च के इनसाइड में देखते हो, ठीक है, यू विल सी, तो आप देखोगे टू और three cells placed in such of a positive negative and touch the negative, यानी कि पॉजिटिव, ठीक है, चार्ज नेगेटिव से कनेक्ट होगा, नेगेटिव पॉजिटिव से कनेक्ट होगा। इस प्रकार आप दो तीन सेल आप टॉर्च में नोटिस करते हो, ठीक है। तो दो तीन सेल मिलके, दो तीन सेल्स के कॉम्बिनेशन से या फिर दस सेल के कॉम्बिनेशन से जो भी है आपका एक बैटरी तैयार होता है। देखो these cells are connected through a switch to a small bulb, यानी जब आप टॉर्च में देखोगे तो इनका जो चार्ज है आपके सेल्स का वो आपके बल्ब से कनेक्टेड होता है। और there is spring at the base of torch, torch के बेस में स्प्रिंग होती है and it's the negative terminal, ये आपका नेगेटिव टर्मिनल होता है और ऊपर का जो टॉप होता है वो आपका पॉजिटिव टर्मिनल होता है, ठीक है। There is a metal tip at the base of the bulb and the positive terminals are cells press against it, ठीक है। जब हम स्विच को ऑन करते हैं तो पॉजिटिव टर्मिनल से करंट एक तरह से फ्लो होता है। आगे है when the switch is pushed on, ठीक है, position the circuit gets complete, यानी कि जब हम जैसे उसको ऑन करते हैं तो आगे का पॉजिटिव टर्मिनल से करंट फ्लो हो जाता है, सर्किट हमारा क्या हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है। लेकिन जैसे हम उसको ऑफ करते हैं तो सर्किट फिर से क्या बन जाता है, क्लोज, वो ओपन बन जाता है, ठीक है। तो यानी कि क्लोज की कंडीशन में जो आपका करंट है वो फ्लो करेगा और ऑफ की कंडीशन में आपका करंट जो है फ्लो नहीं करेगा और आपका टॉर्च जो है ग्लो नहीं करेगा। यहाँ पर आपको टॉर्च का एक तरह से पूरा डायग्राम दिखाया गया है, आप समझ सकते हो। यहाँ पे देखो, यहाँ पर दो सेल लगाए गए हैं, पहले सेल का पॉजिटिव ये रहा, दूसरे और पहले सेल का नेगेटिव ये रहा। दूसरे सेल के पॉजिटिव को पहले सेल के नेगेटिव से एक तरह से जोड़ दिया, ठीक है। अब ये आपके ये नेगेटिव चार्ज ये रहा और जो ये स्प्रिंग है, स्प्रिंग से आपका एक नेगेटिव चार्ज आता है, देखो यहाँ पर ये आ गया, देखो यहाँ, ठीक है, ध्यान से देख लो। और पॉजिटिव चार्ज आपके यहाँ से आ, आ रहा है, ठीक है। और जैसे आप, ये आपका स्विच है, ठीक है, अब जैसे आप स्विच को आगे की तरफ धक्का देते हो तो ये आपका जो नेगेटिव चार्ज है एक तरह से पॉजिटिव चार्ज के साथ में मिल जाता है, तो आपका बल्ब क्या करता है, ग्लो करता है, ठीक है। और अगर आप फिर से इसको पीछे खींचते हो, ठीक है, बंद करते हो, तो आपका ये कनेक्शन टूट जाता है। इससे क्या होता है, कनेक्शन ब्रेक होने से आपका जो बल्ब है वो ग्लो नहीं करता है। बाकी तो आपकी ये प्लास्टिक की क्या है, केजिंग है, ठीक है, ये आपका स्विच है, ठीक है, और ये आपका कनेक्टर है, यहाँ पर बीच में मेटल स्विच कनेक्ट, ठीक है। बाकी ये आपका लैंप है, मतलब ये आपका क्या बोलते हैं इसको, बल्ब है, ये बल्ब का फिलामेंट है, ठीक है। और यहाँ पर रिफ्लेक्टर लगा होता है, इसमें चारों तरफ इसमें क्या लगा होता है, रिफ्लेक्टर, जो कि आपकी जो लाइट लाइट ग्लो करती है उसको रिफ्लेक्ट करता है, ठीक है, डिवर्ज करता है एक तरह से, ठीक है।
और यहाँ पर एक <clears throat> सीलिंग होती है जो कि आपके वाटर प्रूफ बनाती है इसे, ठीक है। आगे हम देख रहे हैं activity 6, to make a simple torch. तो सिंपल टॉर्च बनानी है आपको, ठीक है। तो आप देखो बहुत ही आसान है। क्या करना है आपको, एक सेल लेना है ना, और एक आपको बल्ब लेना है, ठीक है। छोटा आता है तो बल्ब के, अ, सेल के पॉजिटिव को आपको टिप से कनेक्ट करना है और सेल के नेगेटिव को आपको इस मेटल, मेटल से कनेक्ट करना है। आपका बल्ब ग्लो करेगा, ठीक है। ये सिंपली आपकी क्या हो जाएगी, एक तरह से बैटरी बन जाती है बच्चों। आगे हम बच्चों बात कर लेते हैं कंडक्टर्स और इंसुलेटर की, ठीक है। देखो कंडक्टर होते क्या हैं, जो ऐसे मेटल्स जो कि आपके इलेक्ट्रिक, अ, करंट को फ्लो करते हैं, ठीक है, जिनमें इलेक्ट्रिक करंट बहता है या हम बोल सकते हैं जिनमें इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है वो आपके कंडक्टर्स होते हैं, और जिनमें इलेक्ट्रिक करंट फ्लो नहीं होता है वो आपके इंसुलेटर्स होते हैं, ठीक है। अब जैसे कंडक्टर्स की बात करें तो जैसे कॉपर है, ग्रेफाइट है, ठीक है, और आपके आयरन है, ठीक है, ये सब आपके क्या है, गुड कंडक्टर हैं, क्योंकि इनमें करंट फ्लो होता है, ठीक है, पढ़ लेना। और नेक्स्ट हम इंसुलेटर की बात करें तो इंसुलेटर में देखो आपके वुड है, है ना, प्लास्टिक है इनमें, और ग्लास है, ये सभी चीज़ें ऐसी हैं इनमें करंट फ्लो नहीं होता, ठीक है। आपने देखे हैं कभी वुड के वायर, वुड के वायर्स नहीं देखे ना, प्लास्टिक के वायर्स देखे हैं? नहीं देखे, यानी कि इनमें करंट फ्लो नहीं होता है, इसलिए इनको हम इंसुलेटर कहते हैं, ठीक है। <clears throat> क्लियर। अब देखो आगे कह रहा है, आगे एक बात लिख रही है कि insulator protect us from electric shock. Insulator हमें इलेक्ट्रिक शॉक से बचाता है, तो बिल्कुल सही बात है, क्योंकि इंसुलेटर में करंट फ्लो नहीं होता, इसलिए <coughs> देखो इलेक्ट्रिशियन वियर रबर ग्लोव्स। आपने नोटिस किया होगा कि जो भी इलेक्ट्रिक का काम करते हैं उन्हें हम इलेक्ट्रिशियन कहते हैं, और वो इलेक्ट्रिशियन जो होते हैं रबर के ग्लव्स पहनते हैं जब वो काम करते हैं। So as to protect themselves from getting an electric shock. वो इसलिए रबर के वो पहनते हैं ताकि वो इलेक्ट्रिक करंट से बच सकें, क्योंकि आपको पता है रबड़ में इलेक्ट्रिक करंट फ्लो नहीं करता। रबड़ क्या है, इंसुलेटर है, ठीक है। Electric wires are covered with the plastic for the same reason. आपने ये भी नोटिस किया होगा कि इलेक्ट्रिक जो वायर्स होते हैं उन पर एक प्लास्टिक की कोटिंग होती है। वायर कभी ऐसे, ठीक है, खुले में नहीं होते हैं, उन पर कोटिंग होती है। वो उस, उसका रीज़न यही है कि प्लास्टिक जो होता है आपका इलेक्ट्रिक चार्ज को फ्लो नहीं करता है, ठीक है। Plastic is a, good insulator. So आपको नेक्स्ट है handles of the screwdrivers and tester, ठीक है, इनके जो हैंडल होते हैं उन पर भी प्लास्टिक या रबर की कोटिंग होती है, ठीक है, so that the person testing the electric socket do not get an electric shock. यानी इलेक्ट्रिक सॉकेट को हम चेक करते हैं करंट के लिए कि करंट पास हो रहा है या नहीं हो रहा, तो हमें झटका नहीं लगता, हमें शॉक नहीं लगता, बिकॉज जो स्क्रू ड्राइवर है उसके ऊपर प्लास्टिक का कवर होता है और प्लास्टिक क्या है, इंसुलेटर, ठीक है, प्लास्टिक में करंट फ्लो नहीं होता है। आगे देखो एक्टिविटी सेवन है, ठीक है, एक्टिविटी सेवन क्यों दे रखी है यहाँ पे, ये आपको बता रही है कि कौन इंसुलेटर होता है और कौन आपका कंडक्टर होता है। देखो यहाँ पर एक बल्ब, सेल लगा दिया हमने, सेल के एक, एक वायर हमने इधर लगा दिया, इधर कनेक्ट कर दिया, और एक वायर हमने बीच में सेफ्टी पिन लगाई है यहाँ पर और इधर कनेक्ट कर दिया। और देखो यहाँ पर हमने सेफ्टी पिन की जगह क्या लगाया है, इरेजर लगाया है। तो आपको पता है कि सेफ्टी पिन जो होती है वो <clears throat> लोहे की बनी होती है और ये जो होता है आपका गुड कंडक्टर होता है। तो जब हमने सेफ्टी पिन को यहाँ पर कनेक्ट किया तो देखो आपका बल्ब ग्लो कर रहा है, बट अगर हमने यहाँ पे हमने इरेजर लगाया तो इरे- <clears throat> आपको पता है कि इरेजर क्या होता है, बैड कंडक्टर होता है, यानी कि हम इरेजर को इंसुलेटर कहते हैं, और इरेजर में करंट फ्लो नहीं होता है, इसलिए आपका बल्ब जो है ग्लो नहीं करता है, ठीक है। आगे हम देखते हैं safety measures for the handling electrical gadgets, ठीक है, यानी कि इलेक्ट्रिक गैजेट्स को आप हैंडल करते हो यानी कि यूज करते हो तो आपको पता है कि आपको शॉक आ सकता है, झटका आ सकता है, तो उस टाइम हमें कैसे कैसे मेजरमेंट प्रिवेंशन करना चाहिए। तो देखो electric is useful in many ways but it is it is dangerous too, यानी कि इलेक्ट्रिक बहुत ज़्यादा यूजफुल है, जैसा कि हमने स्टार्टिंग में पढ़ा है कि आज की मॉडर्न लाइफ जो होती है विदाउट इलेक्ट्रिसिटी के पॉसिबल नहीं है। बट इलेक्ट्रिसिटी आपको ये भी पता है कि इलेक्ट्रिसिटी बहुत डेंजर होती है, ठीक है। Our body is a good conductor of electricity and we can get a electric shock if an electric current pass through the our body, यानी कि अगर हमारी बॉडी में इलेक्ट्रिक करंट को हम टच करते हैं तो हमारी बॉडी जो होती है वो एक तरह से इलेक्ट्रिक के लिए, इलेक्ट्रिक करंट के लिए गुड कंडक्टर होती है और वो हमारी बॉडी में इलेक्ट्रिक करंट पास होता है। सो हमें झटका लगता है अगर हम इलेक्ट्रिक चीज़ों को टच करते हैं, इलेक्ट्रिक सप्लाई को टच करते हैं। सो उससे बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए, तो देखो पहली बात तो do not, uh, touch electric gadgets और सॉकेट्स, इनको कभी टच नहीं करना चाहिए विथ वेट हैंड्स, गीले हाथों से, और you can get an electric shock, ठीक है।
सेकंड बात है, do not touch electric wires with bare hands. गीले हाथों से भी टच नहीं करना चाहिए और खुले हाथों से भी टच नहीं करना चाहिए, ठीक है। Do not insert too many switch in a one point. एक ही पॉइंट में ज़्यादा स्विच भी एंटर हमें नहीं करना चाहिए, इंसर्ट नहीं करना चाहिए। और do not experiment with unfamiliar electric gadgets, ठीक है। ऐसे गैजेट्स जिनके वो आप जानते नहीं हो उनके साथ में आपको बिल्कुल भी कुछ भी एक्सपेरिमेंट नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो ये कुछ सेफ्टी या फिर हम बोल सकते हैं मेजर प्रिवेंशन के लिए आपके हैं। आगे हम देखते हैं टाइम टू क्वेश्चन आंसर। तो पहला क्वेश्चन आंसर है आपका, an electric switch only, an electric switch only close the circuit, तो फॉल्स है, क्योंकि इलेक्ट्रिक स्विच जो होता है सर्किट को क्लोज और ओपन करने के लिए यूज होता है। अगला है usually more than one cell is used in electric torch, तो ज़रूरी नहीं है वन, वन सेल हो, ठीक है, बट हो भी सकता है, तो इसमें आप ट्रू कर लेना। अगला है insulator allows electric current to pass through them, तो ये फॉल्स है, क्योंकि इंसुलेटर जो होते हैं इलेक्ट्रिक करंट को अलाउ नहीं करते हैं, ठीक है। जो इलेक्ट्रिक करंट को अलाउ करते हैं वो आपके कंडक्टर्स होते हैं। टी वाला क्वेश्चन है, if it is safe to touch electric wires with wet hands, तो बिल्कुल भी टच वो सेफ नहीं है, तो ये फॉल्स स्टेटमेंट है, ठीक है। इलेक्ट्रिक वायर को आप अगर टच करोगे तो इलेक्ट्रिक शॉक आ गया। अगला है do not insert too many switch in one electric point, तो बिल्कुल ट्रू है, ठीक है। तो ये आपके क्वेश्चन आंसर भी कंप्लीट है और ये आपके चैप्टर्स भी कंप्लीट है। अब इसके एक्सरसाइज के क्वेश्चन आंसर है, उसका वीडियो भी आपके डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहाँ से जाके क्वेश्चन आंसर भी कर सकते हो, ठीक है। और प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए एंड इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो, और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट चैप्टर की वीडियो में, लेकिन मैं फिर से आपको एक बात बोल रहा हूँ, प्लीज़ शेयर कीजिए। Thank you so much.